आज मैं आप लोग को ये कार्ट बनाना बता रही हूं जो मैंने घर पर ही रेडी किया है और ये बहुत हीजी है सबसे पहले हम एक चाट पेपर लेंगे उसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे हैं और उसके बाद आप हम एक ग्लीटर पेपर लेते हैं ग्लीटर पेपर में हम पहले हर्ट सेप काट लेते हैं ये मैंने हट सेप काट लिया है अब हम उसे इस तरह से फोल्ड कर देते हैं इसके बाद हमें इधर फोल करना है अब मैं ये ब्लैक एंड वाइट कलर के उल को मिला करके मैं ये उन्स तयार की हूं अब हम इसे दोनों तरफ से इंसर्ट कर देते हैं अब हम इस हूल को इसके साथ चिपका देंगे अब हम इस हट को इसके साथ अटेच कर देंगे अब हम इसे देखरेट कर देखरेट अब हम डवाइब पत्स लेह भी लीओ याइब औपी टो फ्स कर देखरेट ए उकित कर देखरेट झाल झाल अब मैंने यहाँ पे डेकोरेट कर लिया है और यह भी ड्राइ हो गया है तो हम इसे फोल्ड कर देते हैं अब मैं इसे उपर डेकोरेट करने के लिए पहले वाइट कलर का चार पेपर काट रही है अब मैंने ग्लीटर पेपर का यह हर्ट सिप काट लिया है उसे हम सिपका रहते हैं हम एक और छोटा सा हर्ट सिप काट लिया है उसे भी चिपका रहते हैं अब मैंने ग्लीटर पेपर काट रहते हैं देखिए हमारा काट बिलकुल रेडी है